कि अज़ा और दोस्तों और मैं वैद कुमार आज के इस नए अपसोड में आप सभी का बहुत-बहुत स्वावित करता हूं कि दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप चेहरे की खोई वी चमक फिर से पा सकते हैं इस असरदार घरेली नुश्के से हैं जैसा कि आप सब जानते हैं कि वर्टी उमर के साथ चेहरा और तवचा की चमक का खोई जाना एक बहुत ही आम बात है चेहरे पर कालापन आना, जुर्या आना, बारिक छिदर का ज्यादा खुल जाना, कीन वह मुहासे होना इन जैसी सबी समस्याओं का होना एक बहुत ही आम बात है जो आज कल की भागती दौरती जिन्दगी में हम देख सकते हैं तो आज हम इसी के लिए आपके लिए उपाइला हैं लेकिन उससे पहले मैं आप सभी से कह देना चाहता हूं दोस्तों कि अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिये गए हुए लाल बटन को दबा कर अभी के अभी सब्सक्राइब कर लेजिए ताकि आप हमारे साथ बने रहें और आने वाली बहुत सी फाइदेवन वीडियो से आप लाब उठाते रहें और हाँ दोस्तों बेल या घटी के आइकन को दबाना मत भूलिएगा तो जैसा कि हम बात कर रहे थे दोस्तों कि बढ़ती उमर के साथ चहरे के तोचा की चमक खो जाती है और हमारे चहरे पर कालापन जुरियां बारेग छिद्र और मुहासे जैसे कई चीज़े चहरे पर आक्रमन कर देती हैं तो दोस्तों इन सभी का ध्यान में रखते हुए मैं आपके लिए एक असाधारन घरिल नुस्का लाया हूं जो आपको बगी आसानी से इन सभी समस्याओं से छुटकारत दिलाएगा तो आईए देखते हैं नुस्का दोस्तों टमाटर टमाटर तो आप सभी जानते ही हैं दोस्तों यह हम सब की किचन में पाया जाता है और हम इसको बगी शौक से सैलड में रोज खाते हैं लेकिन आपको जानकर बहुत हैरानी होगी दोस्तों कि हम खाते तो हैं लेकिन हमें इसके बारे में बहुत कम पता है कि यह क्या क्या कर सकता है तो आज हम इसी के उपर से ऀराज खोलेंगे दोस्तों दोस्तों टमाटर है जो होता है वह श्किन में oxygen के संचार को LOOK हो जादा बढ़ा देता है जिससे जौरियों पडिलियों का होना दुख जाता है साथ ही टमाटर को भी सोटा है दोस्तों गी तो आज इसी जरू करतें दोस्तों दोस्तों और सबसे पहले आप टमाटर लीजिए और इसको दो टुपे कर लीजिए मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों करते जैसा कि आप दो टुपे कर लेंगे टमाटर के तो आपको करना क्या है दोस्तों टुपे करने के बाद इन में से एक टुकोगा उठाईए उठाना है और बिलकुल हलके हातों से अपने चेहरे या स्किल पर अच्छे से लगाना है भ्यान रखें कि आप इसे ऐसे ही गोल-गोल घुमाते हुए अच्छे से मसाज करें और ऐसा करीब आपको 10 मिनट तक लगाते रहना है अगर आप इस तरह मात्र सिर्फ दस दिन भी अप्लाई करते हैं तो सच कहता हूं कि दोस्तों कमाल का हिजर्ट मिलेगा आपको आपके चैहरे के मुहा से कील वगेरा सब एकदम गायब हो जाएंगे एकदम क्लियर बस आपको इस नुश्के को लगातार साथ दिन त साथ दिन तक उप्योग करना है और ऐसे ही राउंड राउंड घुमाते हुए आपको करीब डस मिनट तक लगाते रहना हैं आपके मुहा से चैहरे के दाग वज़ाईयां बिलकुल गायब हो जाएंगे ये मैं आपको पूरे विश्वास से डंके की चोट पर बोलता हूं द दोस्तों आप को इस नुश्के को इस्तमाल कीजिए और कमेंट के जरिये अपना फीटबैक जरूर दे कि आपको ये वीडियो कैसा लगा हम कल मिलते हैं आप से एक नई वीडियो में और एक नए उपचार के साथ तब तक आप अपने अपना ख्या रखें हसते रहें मुस्क अपने बाद